Hello friends, welcome in my YouTube channel Shri Shiva. आज मैं आपको कुबरेश्वर धाम के बारे में पूरी जानकारी देने वाली हूँ, जहाँ मैंने अभी विज़िट किया है। मेरा भोले बाबा पर अटूट विश्वास है, जिसके लिए मैं आज भोपाल के नियरेस्ट सीहोर है, जहाँ पे प्रदीप मिश्रा जी का आश्रम है, कुबरेश्वर धाम। वहाँ पर जो रुद्राक्ष वितरण चल रहा है, मैं भी उसे लेने आई हूँ। तो मैं अपनी वीडियो में आपको पूरी जानकारी दूँगी, मैंने कैसे रिसीव किया रुद्राक्ष को, कैसे कैसे आना है, कितनी दिक्कत आई, क्या परेशानी हुई, या फिर कितने टाइम में रिसीव हुआ, पूरी जानकारी देने वाली हूँ। तो हम भोपाल से आए हैं पर्सनल व्हीकल कार करके, जो पार्किंग में खड़ी कर दी है हमने, और वहाँ से ये हम मंदिर की तरफ़ चल रहे हैं। साइड से बहुत सारी प्रसाद और मंदिर से रिलेटेड जो भगवान का सामान मिलता है, काफ़ी दुकानें लगी हुई हैं, काफ़ी भीड़ नज़र आ रही है और बहुत प्रशासन लगा हुआ है इधर। हमने एक मन, ये शॉप से प्रसाद लिया पहले, थोड़ी बार्गेनिंग की, पहले पचास पचास में दे रहा था, उसमें काफ़ी महंगा, फिर थर्टी फाइव में लगाया उसने। प्रसाद रखवाया हम लोगों ने। थोड़ा सा हमने दुकान वाले भैया से मंदिर की की जानकारी ली, क्योंकि एक दिन पहले रुद्राक्ष वितरण हुआ था, तब इतनी परेशानी नहीं आई थी। और थोड़ा आप संभल के भी रहिए, ये थोड़ा सा ठगने वाले भी बैठे रहते हैं। हमें भी ये दुकान वाले जो आंटी जी हैं वो ये बोलकर हमें बोल रही थी कि ये पाँच बेलपत्र कहीं नहीं मिलता, आप एक सौ एक इक्यावन में ले लीजिए, पर हमने नहीं लिया। तो हमने जाते हुए सुना तो बोल रही थी अरे उल्लू नहीं बने। <laughs> तो आप इन चीज़ों से थोड़ा सा सेफ़ रहिएगा। हम मंदिर की तरफ बढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ पे काफ़ी पुलिस की सेफ्टी वगैरह लगी हुई है। ये धाम का, कुबरेश्वर धाम का मेन गेट है, यहाँ से एंटर करते हैं। जस्ट यहीं की, यहीं से सामने की तरफ छः काउंटर बना बनाए हुए हैं, जहाँ पे कि रुद्राक्ष वितरण चल रहा है। मतलब रुद्राक्ष वितरण का सेकंड डे है और आप इमेजिन कीजिए इतनी भीड़ थी, अभी मैं आपको दिखाऊंगी, बहुत भीड़ थी। मतलब मतलब पहले जो वितरण होने वाला था आठ दिन में क्या ही हाल होता। देख लीजिए आप कितनी भीड़ है, बहुत भीड़ है। आगे जा यहाँ हर चीज़ के लिए अनाउंसमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे रूल हो गया है कि एक आधार कार्ड पे एक ही रुद्राक्ष मिलेगा। हम लोगों ने तो आ, एक पर्सन के पास जितने भी बस ओरिजिनल आधार कार्ड होने चाहिए उतने दे रहे थे, फ़ोटोकॉपी नहीं चलेगी आपके यहाँ पे। इसी लाइन में हम लोग लगे हुए थे, तीन से चार घंटे में हमने रुद्राक्ष लिया है। हमने रुद्राक्ष ले लिया है। थोड़ा आपको वेट करना पड़ेगा, बाकी दिक्कत कोई नहीं है। पानी वानी आप साथ रखिएगा।
थोड़े चक्कर वक्कर ना आ जाए, क्योंकि टेंट इन्होंने पूरा लगाया नहीं है, व्यवस्था ठीक से है नहीं। आप मंदिर में चारों तरफ़ देख लीजिए, बहुत भीड़ है। हाँ मोबाइल में आधार कार्ड का फ़ोटो नहीं चलेगा, फ़ोटो कॉपी भी नहीं चलेगी। आप ओरिजिनल आधार कार्ड लाइए और शायद मुझे लग रहा है आगे जाके रूल कर दे कि एक व्यक्ति जिसका आधार कार्ड है उसको ही देंगे। अभी तो एक पर्सन के पास जितने ओरिजिनल आधार कार्ड है सबको दे दिए हैं उन्होंने। हम गौशाला की तरफ़ आए हैं देखने के लिए। मंदिर में गौशाला भी बनी हुई है। इधर भंडारे भी चल रहे हैं। इधर भंडारा चल रहा है। हम लोग देखने आए थे पर हमें मतलब कोई व्यवस्था नहीं दिखी तो हम नहीं खा पाए। खिचड़ी बट रही थी इधर। बाकी आपको वैसे कोई दिक्कत नहीं आएगी, आप पर्सनल व्हीकल करके आइएगा क्योंकि गर्मी बहुत है। भोपाल से अगर आ रहे हैं आप, नियरेस्ट रेलवे स्टेशन भोपाल है। यहाँ पे भंडारा चल रहा है खिचड़ी का। ये मंदिर है सामने, यहाँ पे व्यासपीठ है जहाँ पे प्रदीप मिश्रा जी जब भी सीहोर में धाम से शिव पुराण कहते हैं तो यहीं इसके अंदर बैठकर व्यासपीठ पर कथा सुनाते हैं। उसके बाद जो उनका नया मंदिर बन रहा है ये गुफा, इसमें हमने दर्शन किए। ये देखिए सब लोग अपनी आस्था के अनुसार स्वास्तिक वगैरह बनाते हैं। ये पेड़ बने हुए हैं, मुझे समझ नहीं आया किस चीज़ का, लेकिन यहाँ पे इसकी पूजा कर रहे थे सब लोग। ये गुफा के अंदर का है, अभी यहाँ पे काम चल रहा है, अभी कंप्लीट नहीं हुआ मंदिर। ये दो गुफाएँ बनाई गई हैं, ये पहली गुफा है, इसके बाद निकल के इसके अंदर ये दूसरी गुफा है। आप आराम से, आपको इतनी दिक्कत नहीं आएगी, आप आराम से रुद्राक्ष ले सकते हैं। बस थोड़ा गर्मी का ख्याल रखिएगा, पानी वगैरह अपने साथ रखिएगा जब आप लाइन में लगें। यहाँ पे सभी लोग पूजा कर रहे हैं। ये हम लोग गुफा के अंदर हैं। हमारा experience अच्छा था, थोड़ा शुरुआत में परेशानी हुई, लेकिन बाद में जब रुद्राक्ष हमें मिल गया तो हम अपनी सभी परेशानियाँ भूल गए। मन को बहुत शांति मिली। मैं महादेव को बहुत मानती हूँ, इसलिए भगवान ने मुझे यहाँ बुला ही लिया।
श्री शिवाय नमस्ते। आपको अगर मेरी जानकारी पसंद आई तो आप मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसी ही रोचक जानकारियाँ मैं आप तक पहुँचाती रहूँगी। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।